नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। आज हम एशियन पेंट्स के बारे में बात करने वाले हैं। स्टॉक आज हमें 5% क्रैश होता हुआ नजर आया, अपने ऑल टाइम हाई से 20% नीचे आ चुका है। तो क्या यहाँ से बाउंस देखने को मिलेगा या फिर गिरावट कंटिन्यू रहती हुई नजर आ सकती है? एज ए retail investor हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले रीज़न समझ लेते हैं कि इतनी गिरावट क्यों हो रही है। तो देखिए, बहुत से रीज़न है। एफआईआई सेलिंग करते जा रहे हैं, मार्केट का सेंटिमेंट ही ओवरऑल वीक चल रहा है, लेकिन सबसे मुख्य कारण है क्रूड ऑयल के प्राइसेस लगातार ऊपर जा रहे हैं। पहले भी यहाँ पर हमें तेज़ी देखने को मिल रही थी, लेकिन रशिया यूक्रेन के टेंशन के बाद तो ये हमें स्काई रॉकेट होते हुए नजर आए हैं। हमने कई बार क्यू एंड ए सेशन में डिस्कस किया, वीकली एनालिसिस के वीडियो में डिस्कस किया है कि क्रूड ऑयल के प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं तो पेंट इंडस्ट्री के मार्जिन पर आपको इंपैक्ट देखने को मिलेगा। लेकिन अब तक ये स्टॉक्स आपको होल्ड करते हुए नजर आए थे, ज़्यादा यहाँ पर वीकनेस देखने को नहीं मिल रही थी, लेकिन आज एट लास्ट हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है। तो मुख्य कारण तो हमें क्रूड ऑयल के प्राइसेस से दिखाई पड़ते हैं। कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात करें, product wise revenue breakup, paint से 97.3% का रेवेन्यू आता है, होम इंप्रूवमेंट से 2.7%। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें, इंडिया से 88.5% का रेवेन्यू है और इंटरनेशनल रेवेन्यू 11.5%। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें, R O E 24%, R O C 30% बहुत ही अच्छे नंबर्स हैं और अपने एवरेजेस के साथ ही चल रहे हैं। नेट प्रॉफिट मार्जिन 14% के ऊपर है, ये एफ वाई ट्वेंटी वन के है। अभी क्रूड ऑयल के प्राइसेस तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो मार्जिन में हमें गिरावट देखने को मिली है। डेट टू इक्विटी 0.03 है, नेग्लिजिबल कर्जा हमें नजर आता है। कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे ईयरली बेसिस पे आपको रेवेन्यू में ग्रोथ दिखाई पड़ती है, प्रॉफिट्स भी आपको ईयरली बेसिस पे बढ़ते हुए नजर आते हैं, तो क्लियरली अच्छा फाइनेंशियल ट्रेंड नजर आता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 52.63%, जिसमें आपको प्लेज प्रमोटर होल्डिंग की भी समस्या नजर आती है। अच्छी बात यह है कि पिछले कुछ क्वार्टर से ये जो प्लेज प्रमोटर का परसेंटेज है ये आपको 6% से कम होकर 4% के आसपास होता हुआ नजर आता है। Mutual fund 3%, other D I I 4%, F I I 20% और रिटेल कैटेगरी ऑलमोस्ट 20%। तो ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आपको अच्छा नजर आता है। एनालिस्ट के रेटिंग के बारे में बात करें, 37 एनालिस्ट ने स्टॉक को कवर किया है, जिसमें से 45% का मानना है कि खरीदारी करनी चाहिए। हायर साइड पे 50% का अपसाइड है, मीडियन है 23% का अपसाइड और लोअर साइड पे 8.5% की गिरावट बताई जा रही है। 3 लाख करोड़ की दिग्गज मार्केट कैप है, 2871 का लास्ट डेट प्राइस है जो कि 5% नीचे है, 100 का पीई रेशियो है, तो वैल्यूएशन तो क्लियरली आपको प्रीमियम ही नज़र आता है, लेकिन यहाँ पर आपको ईयरली बेसिस पे पीई एक्सपांशन देखने को मिल जाता है। 4 साल पहले जो नॉर्मल पीई रेशियो था अभी वो अंडर वैल्यूड हो चुका है, तो यहाँ पर कंपनी बहुत ज़्यादा बड़ी हो चुकी है, कंपनी ने अपने आप को प्रूव किया है, ग्रोइंग सेक्टर है, मार्केट लीडर कंपनी है।
ये सब ऐसे रीजंस हैं जिसके कारण कंटिन्यूसली आपको वैल्यूएशंस महंगे होते हुए नजर आते हैं और एशियन पेंट्स उस वैल्यूएशन पे आपको सस्टेन होता हुआ भी नजर आता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 2500 के लेवल से अच्छी तेज़ी देखने को मिली, फिर स्टॉक हमें ऊपर जाता हुआ नजर आया, गिरावट देखने को मिली, 200 डेज के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया। ये करंट मार्केट प्राइस के आसपास का ही लेवल है, 2870 के आसपास का लेवल। फिर तेज़ी देखने को मिली, स्टॉक ऊपर गया, ये जो आया था मार्जिनल इसे तोड़ भी दिया था, लेकिन फिर से गिरावट देखने को मिली, 200 दिन के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया, ऊपर गया, फिर से नीचे आता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर हमें लोअर हाई और लोअर लो का फॉर्मेशन होता हुआ नजर आया, तो क्लियरली स्टॉक में वीकनेस देखने को मिल रही है। 200 दिन का मूविंग एवरेज आज हमें टूटता हुआ नजर आता है, अपने सारे मूविंग एवरेज के नीचे फिलहाल ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। आरएसआई के बारे में बात करें, डेली आरएसआई 28.94 है, क्लियरली वीकनेस ही नजर आती है। वॉल्यूम्स के बारे में बात करें तो वॉल्यूम के साथ हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है, तो ऐसा नहीं है कम वॉल्यूम के साथ गिरावट हुई है, अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ हमें यहाँ पर ब्रेकडाउन दिखाई पड़ता है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे जनरली हमें यहाँ पर नजर आएगा जब भी स्टॉक में गिरावट होती है 50 वीक्स का moving average as a important support नजर आता है। बाय चांस वो लेवल टूट जाता है तो 100 वीक्स का लेवल हमें देखने को मिलता है। और ये जो मूविंग एवरेज है कई बार एज अ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिला। मार्च के क्रैश के समय पर भी यही लेवल सपोर्ट की तरह नजर आया और वापस स्टॉक में तेजी देखने को मिली। फिलहाल ये लेवल कैलकुलेट होकर आता है 2672 के आसपास का लेवल, तो अप्रॉक्सीमेटली 2700 का लेवल हम अज्यूम कर सकते हैं। वीकली आरएसआई 40 के आसपास है, अच्छी खासी वीकनेस आ चुकी है, ओवरबॉट सिचुएशन खत्म हो चुकी है और सपोर्ट की तरफ स्टॉक हमें बढ़ता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर हमें नजर आएगा ये जो करंट मार्केट प्राइस है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट भी लिया था, यहाँ से भी बाउंस हुआ था, पहले ये रेजिस्टेंस की तरह भी देखने को मिला था। तो ये लेवल हमें इंपॉर्टेंट नजर आता है, लेकिन मेरा मानना है यहाँ से भी स्टॉक आपको नीचे जाता हुआ नजर आ सकता है। सिंपल रीजन ये है कि यहाँ पर हमें एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी देखने को मिला है जो कि दर्शाता है ये जो लेंथ है सेम आपको नीचे के साइड पे दिखाई पड़ सकती है। जिस प्रकार से क्रूड ऑयल के प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं, गिरावट तो यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत और देखने को मिल सकती है, थोड़ा बहुत नीचे के साइड पर ये कॉन्सोलिडेट करने की भी कोशिश कर सकता है। और दूसरा पॉइंट यह है कि यहाँ पर हमें जो मेन सपोर्ट था ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था जो कि टूट चुका है। 200 डेज का मूविंग एवरेज भी हमें टूटता हुआ नजर आता है और तकरीबन दो ढाई साल के बाद हमें 200 डेज का मूविंग एवरेज टूटता हुआ नजर आता है। तो जनरली जब भी स्टॉक एक दो साल से ज़्यादा इतना ज़्यादा बुलिश हो जाता है तो जब वो एक बार ये 200 दिन का मूविंग एवरेज तोड़ता है तो यहीं से रिकवर हो जाएगा, उसके चांसेस कम होते हैं। थोड़ा बहुत ये अपने लिए टाइम लेता है, थोड़ा आराम करता है, यहाँ पर कॉन्सोलिडेट करता है, थोड़ी बहुत गिरावट दिखाता है, वॉलेटिलिटी दिखाता है और उसके बाद आपको यहाँ पर तेज़ी देखने को मिलती है। तो इन सब रीजंस की वजह से मेरा मानना है कि स्टॉक में थोड़ी बहुत गिरावट और देखने को मिल सकती है। मैं कौन सा लेवल एक्सपेक्ट कर रहा हूं, तो सबसे पहले यहां पर जो बाउंस के लिए जो लेवल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं वो है 2750 के आसपास का लेवल, क्योंकि ये जो बड़ी कैंडल है इसका हायर लेवल इसी के आसपास बनकर आता है। तो ये लेवल मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ 2750 तक आ सकता है, थोड़ा बहुत यहाँ पर बाउंस दिखा सकता है।
और बाय चांस स्टॉक में गिरावट कंटिन्यू रहती है तो 2500 के लेवल्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा डाउन साइड मैं यहाँ पर नहीं देख रहा हूँ। मैक्स टू मैक्स यहाँ पर मेरे हिसाब से 2500 तक की गिरावट देखने को मिल सकती है। उसका रीज़न ये है कि यहाँ पर पहले स्टॉक ने गिरावट दिखाई, रेजिस्टेंस लिया, फिर ब्रेकआउट हुआ, फिर यहीं से रिटेस्ट करके ऊपर गया। तो यहाँ पर दो चार महीने का इसने टाइम स्पेंड किया है, तो ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। 2750 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये 2500 का लेवल होने वाला है। तो ये दो लेवल्स मुझे फिलहाल चार्ट पर नजर आते हैं। कंपनी के पॉजिटिव्स के बारे में बात करें तो फंडामेंटल्स अच्छे नज़र आते हैं, मार्केट लीडर कंपनी है, स्ट्रॉन्ग शेयर होल्डिंग आपको नज़र आता है। स्ट्रॉन्ग शेयर होल्डिंग से मेरा मतलब यह है कि जो ओनरशिप है आपको रिटेल कैटेगरी में ऐसा नहीं है कि 50-60% की ओनरशिप है, इंस्टीट्यूशन के पास है, प्रमोटर के पास है, इस हिसाब से अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग ओनरशिप हमें यहाँ पर नजर आता है। और ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है, सिर्फ एशियन पेंट्स की नहीं पूरे पेंट सेक्टर में ग्रोथ काफ़ी अच्छी है और आगे भी एक्सपेक्टेड है कि पेंट सेक्टर आपको ग्रो होता हुआ नजर आएगा। तो एशियन पेंट यहाँ पर मेजर बेनिफिशियरी नजर आता है। नेगेटिव्स के बारे में बात करें तो टेक्निकल्स आपको वीक नजर आते हैं, मार्जिन्स पर प्रेशर देखने को मिल रहा है और ये क्रूड ऑयल के प्राइसेस कब तक ऊपर रहेंगे ये हमें नहीं पता है, तो मार्जिन्स पर कब तक प्रेशर रहेगा ये भी हम नहीं बता सकते। प्रमोटर होल्डिंग आपको प्लेज नजर आती है, ये भी एक नेगेटिव है। वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम चल रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया 100 का पीई रेशियो है, तो क्लियरली सस्ता वैल्यूएशन तो नहीं है। वैल्यूएशन एज ए इन्वेस्टर हमारे साइड होता है तो एक कंफर्ट हो जाता है हमारे पास, लेकिन वो कंफर्ट हमें एशियन पेंट्स में तो नज़र नहीं आता। मोस्ट ऑफ द एनालिस्ट यहाँ पर हमें बियरिश नज़र आते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर करना क्या चाहिए, शॉर्ट टर्म के लिए तो वीक है, अवॉइड करना चाहिए। मिड टर्म के लिए भी वीक है, अवॉइड करना चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए आप खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं, अच्छी कंपनी है। वैल्यूएशन मुझे यहाँ पर ऑफकोर्स थोड़ा सा महंगा लगता है, लेकिन काफ़ी टाइम से ये वैल्यूएशन बढ़ता ही जा रहा है। पीई एक्सपांशन आपको साल दर साल यहाँ पर होता हुआ नजर आता है और ये सस्टेन करता हुआ भी नजर आता है। ग्रोथ के बैकअप यहाँ पर हमें दिखाई पड़ता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए आप यहाँ पर एक्यूमुलेशन करने के बारे में सोच सकते हैं। लेवल्स हमने ऑलरेडी चार्ट पर डिस्कस किए हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.